तो मैं आज आपके लेके हैं इंडिया की सबसे वैल्य फोर मनी और फीचर पैड कॉंपेट इसका नाम है हुंड़ाई वैन्यू जानते है कैसी है गाड़ी यह है इसकी की जिसके ने तीन फंक्शन है लॉक अनलॉक और होल्ड करने से बूट ओपन होता है और यह जो वेरिंट है यह जो वेरिंट है यह आपको यह वैल्ली फोर मनी है यहां पर आपको एलेडी पुजेट है लाम सिकने को मिलते हैं कॉर्ण अब मुझे और यह जो कि बहुत बड़ी है और बहुत अच्छा इसका लुक आता है अगा फ्रेंट से लेखते है तो सेंटर में आपको हुंडाई का लोगो है डाइमेंशन आपको इसक्रीन पर मेंशन हो जाएंगे और यह रेड कलर में मुझे बहुत पॉस्टनिक गाडी का ground clearance है यहां पर देखें तो आपको इलेक्टरल अजिस्टिबल मिर्स देखने को मिलते हैं वो भी turn indicators के साथ बोडी कलर्ट के डूर हैं और exterior mirrors देखने को मिलते हैं जो कि अब देख सकते हैं बोडी कलर्ट के है एक combat SUV के साब से इस गाडी का जो running radius है वो भी काफी अच्छा है जो कि है 5.1 meters का यह आपका 195 mm इस गाडी का ground clearance है fuel tank के बात करें तो गाडी के जो fuel tank capacity है वो है 45 liters दोस्तों गाडी के rear profile में जाने से पहले मैं आपको इसका बहुत अच्छा चीज दिखाना चाहता हूँ जो कि इसकी roof wheels जो कि बहुत अच्छा एक look देती है combat ACV को बहुत ही hydrate इसको look देती है अगर आप इसकी roof wheels को देखेंगे तो आपको silver finish में दी गई है center में आपका blacked out area है shark fin antenna भी आपको उपर देखने को मिलता है दोस्तो गाड़ी के rear profile के आपको बात करें तो rear से दिखने में गाड़ी बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है अगर आप आगे और पीछे से गाड़ी को देखेंगे तो आपको बहुत ही futuristic look देखने को मिलता है tail lights करें बात करें तो गाड़ी के आपको full LED tail lights देखने को मिलती है साथ में इस गाड़ी के अंदर connecting LED tail lamps है जो की left indicator से जाके right indicator तक जाते हैं और एक बहुत अच्छा look देते हैं आपको लात में Hyundai की branding यहाँ और venue की badging आपको यहाँ पर देखने को मिलती है दूस्तों में पहले बोला था इस पराइस में बहुत अच्छी गाड़ी है तो यहाँ पर आपको यह में पारकिंस देखने को मिलते हैं साथ मेरी यह कैमरा भी दिखने को मिलता है चले दूस्तों अब बात करते हैं गाड़ी के इंजन के वाए में तो गाड़ी के ना तीन इंजन आते हैं दो पेट्रोल एक डीजल डीजल को मैं बात करते हैं तो 1.5 लिटर का U2 CRDI डीजल इंजन जो की विडिश करता है 114 लिटर का अधावर और 130 लिटर मिटर इंजन भी पर्चेस कर सकते हैं जिसके ना आपको 118 लिटर का अधावर और 172 लिटर मिटर इंजन देखने को मिलता है और बाकी जो आपके दोनों इंजन वह फो स्लेंडर है दोस्तों कि आपका पहला प्रिफिंस गाड़ी की माइलेज है तो आप सबसे पहले इसका डीजल इंजन पर्चेस करिएगा वन आपका जो नॉर्मल पेट्रोल इंजन है वो अच्छा परफॉर्म करता है ड्राइवी सेटी के अंदर और साथ में आप ज़्यादा पहलफुल टर्बो इंजन भी ले सकते हैं बात करते हैं इसके बूट स्पेस की तो 350 लीटर्स इसकी बूट स्पेस कापासिटी है दो से तीन सूटिकेस आपके आजाएंगे एक चोड़ी सी ट्रिप के लिए काफी अच्छा बूट है इस गाड़ी का और यहाँ पे आपका स्पेर वील है जो की R15 है आपको समान लखने के लिए यहाँ पे रियर पास्फिल ट्रे भी दिखने को मिलती है तो यह सारी तो बाते हुगे इस गाड़ी के exterior के बारे में अब चलते हैं गाड़ी के interior में और बात करते हैं कैसी है गाड़ी invers का बात करें तो यहाँ पे आपको dual tone black and rich in teiers देखने को मिलती हैं यहाँ पे आपके power window का switch है साथ में हाएसा आप door को lock या unlock कर सकते हैं बॉटल होड़ लगा स्पेस और साथ में स्पीकर्स दिये गए हैं यह हैं आपकी रियर सीट्स जिसके आपको फिक्स हेड्रेस देखने को मिलते हैं अब बैठते हैं गाड़ी के इंद और जानते हैं कितना स्पेस है इस गाड़ी में तो यहां से मैं बैठ गया हूं गाड़ी के इंद और इनफ स्पेस आपको देखने को मिल जाता है फ्लैट सीट है आपका फ्लैट बैड है तो आपको तीन लोग को बैठने में दिक्कत नहीं आए कि मैं आपको बीच में भी बैठके दिखा देता हूं क्यों सबस्याद दिक्कत बीच वाले पेसंजर को ही आती है कहीं भी डाइफ पर जाते हैं तो सेंटर आमरेस इस मॉडल में नहीं आता है पर यहां पर आपको AC वेंट सेखने को मिल जाएंगे साथ में दो USB के सॉकिट भी देखने को मिल जाएंगे जो कि USB Type-C है यहां से भी आप लाइट सेख सकते हैं जो कि आपका driver side का door तो दोस्तों मुझे personally dual tone के इंडियर सबसे जादा पसंद है आपको कुन से style के इंडियर पसंद है आप comment section मुझे बताइएगा electrical mirror के controls यहां पर दिये गए है जो कि आपके exterior mirrors है lock and unlock child power window और child lock का function भी दिया गया है नीचे की तरफ आपका bottle holder का space है speakers दिये गए है साथ में और ऊपर की तरफ आपके traders दिये गए है जो कि इस price में काफी अच्छा feature है एक compact SUV भी है यह तो चलिए बैठते हैं driver seat में और देखते हैं क्या के features यहां पर आपको देखने को मिलते हैं और यह है आपका full dashboard का लोक उससे पहले में आपको गाड़ी के वेरिंट्स करें बता तो हो गाड़ी के लिए एस, एस, प्लस, S Optional Knight, SX, SX Knight, SX Optional और SX Optional Knight यह सारे वेरिंट्स आते हैं गाड़ी का price charge होता है 7,70,000 रुपे से जाता है 13,50,000 रुपे तक और यह है आपका full digital instrument cluster जिसके center में आपकी MID display है जिसके आपको सारी information गाड़ी के बारे में देखने को मिल जाएगी driver pressure monitoring system भी दिया गया है, drive info, driver assistance, सब कुछ यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा और आप गाड़ी की सारी information इस छोटे से MID display से ले सकते हैं यहां पर IC road warning, welcome, sound, cluster की theme को भी आप change कर सकते हैं अपने हिसाब से आपको जैसी theme रखनी आप वैसी theme भी रख सकते हैं गाड़ी के अंदर left hand side पर आपका speedometer और right hand side पर आपका RPM meter दिया गया है, temperature display भी होता है यहां पर आपका tire pressure monitoring system है अब बात करते हैं गाड़ी के steering wheel की तो यहां से आपको media controls दिखने को मिलते हैं left hand side में और right hand side पर आपके MID के controls हैं काफी अच्छी finish का इसका steering wheel है यहां पर आपके light के controls और यहां पर आपके wiper controls देगए है, tilt function के साथ यह steering wheel आता है और M.I.D. पर display होता है कि आपका कौन सा door open है तो यह बात है तो होगे इसके digital cluster के बारे में अब बात करते हैं गाड़ी के infotainment system के बारे में तो infotainment system भी गाड़ी केना काफी जादा अच्छा है एट इंच का आपको touch screen infotainment system देखने को मिलता है जिसके आपको wireless Android Auto और Apple CarPlay की connectivity देखने को मिल जाती है 4 speakers और 2 tweeters इसके दर आते हैं और आप जानते हैं हुंड़ी का जो music system है उसकी touch quality बहुत जाद अच्छी है और UI कभी भी hang नहीं करता है बाकी गाड़ी हो की तरह यहां से आप touch से भी इस गाड़ी को control कर सकते हैं इसके infotainment system को या फिर आप चाहते हैं तो नीचे आपको सारे के सारे controls दिये गए हैं as a button तो आप वो भी use कर सकते हैं यह आपके इस events है जिसके चारों तरफ आपको एक silver highlight देखने को मिलती है जो की काफी अच्छा finish देती है यह आपके सारे buttons है आपके media controls के लिए hazard lights का function है यह power on and off volume और इस तरफ से आपका track change यहाँ पर आपको normal AC देखने को मिलता है यह आपका blower की settings है और यह आपकी AC की settings है गाड़ी में charging का भी काफी जाता ध्यान दिया गया है यहाँ आपको 12V का socket है type C का USB port है और यहाँ आपको एक normal USB port देखने को मिलता है इस तरफ आ इस है यह आपका 5-speed का manual transmission gearbox है reverse camera में आपको बताया था इस गाड़ी के इना आता है तो यहाँ से reverse camera देख सकते है with guidelines और यहाँ से डिस्प्ले की brightness वागजर सब adjust कर सकते हैं यहाँ पर आपका rear sensors भी इसकी M.I.D. में display होते हैं इस तरफ आप gearbox की quality को देखेंगे तो इस कपड़ की quality काफी जाद अची है full leather finish की आपको design देखने को मिल जाती है यहाँ पर आपका handbrake है दो और सबसे ची बात इस गाड़ी के आपको center armless देखने को मिलता है with storage इस तरफ से भी आपको storage space देखने को मिलता है यह आपका glove box है जो की cooled है सीट के इंबात के तो fan seats काफी जाद अच देखने को मिलता है यहाँ पर आपके sun visors है जिसमें आपको एक तरफ मेरा और एक तरफ ticket holder देखने को मिलता है यह आपका mic है आपके bluetooth calling के लिए तो यह सारी बात है तो गारी के interior की अब बात करते है गारी की safety features की safety features के हैं बात करें तो इस model के आपको dual airbags, ABS-EBD, electronic stability control, brake assist, vehicle stability management hill start assist, impact sensing auto door unlock, speed sensing auto door lock, seatbelt reminder, high speed alert, immobilizer और ISO fix, यह सारी safety features के दिखने को मिलते है गारी के प्राइस करें बात करें तो गारी का प्राइस चार्ट होता है 7,70,000 रुपे से जाता है 13,50,000 रुपे तक यह जो model है S option, petrol के इनदर इसका प्राइस है 9.76 lakh रुपीज और S plus diesel के इनदर 10.46 lakh रुपीज दोस्तों गारी के ने च्छे color आते हैं जो कि आपकी screen पर display हो जाएंगे साथ में tone color भी आता है गारी के ने आपको auto headlamps, headlamp escort function यह सारी features भी देखने को मिलते हैं तो price wise बहुत अच्छी गारी है बहुत अच्छी फीचर है इस price के अंदर अगर आप ए combat SUV खाइदन के लिए